तो देखो आज की इस वीडियो लेक्चर में हम जो आपका चैप्टर है सेमी कंड़क्टर फिजिक्स कि जितने भी अब्जेक्टिव कोश्चन्स है अराउंड 40 अब्जेक्टिव कोश्चन्स हम डिसकस करेंगे इसके जितने भी अब्जेक्टिव कोश्चन्स है हम डिसकस करेंगे और ये 40 कोश्चन्स है आपका पूरा चैप्टर जो है रिवाइज हो जाएगा तो एक्जाम से पहले इसको जरूर आप देख के जाएं और जो व्यूवर्स हमारे चैनल पर नए हैं सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हमारी वीडियो को लाइक करें और जादर से जादर शेयर करें जिससे हम आपके लिए ऐसा और भी कंटेंट ला सकें तो आपका पेपर डिसकस करना स्टार्ट करते हैं कि जिससे हम आपका ये पूरा चैप्टर इन कुछ कोशन से अरौन 40 कोशन के हम डिसकस करते हैं देखते हैं कितना टाइम होता है जिससे आपका ये पूरा हम ये चैप्टर रिवाइस करा सकते हैं तो discuss करना अभी start करते हैं तो सबसे पहला question है the diode can be used in तो diode का use पूछाए किस किस में होता है option A है clipper, option B detector, option C rectifier ये option D all of the above तो diode हम clipper में भी use करते हैं detector में भी use करते हैं rectifier में भी use करते हैं तो correct answer होगा आपका option number D all of the above ये side से मैं जो answer हो रहा है उसको भी tick कर दे रहा हूँ कोई दूसरी pen ले लो क्योंकि same रहा हो जाएगा तो हो सकता है confusion हो question number 2 the forward voltage drop across silicon diode is 0.7, 1 volt, 5 volt ये 0.3 volt तो correct answer होगा forward voltage drop कुछा है 0.7 volt होता है correct answer is option number A the figure ये जो diagram दे रखा है ये represent क्या करता है तो देखो ये crystal diode भी नहीं करता है zero diode भी नहीं करता है varactor diode का जो सही symbol दे रखा है न वो ये होगा इस question को आप हटा दो अगर पूछा जाए आपसे the figure ऐसे करके बनाया जाए और variable capacitance दिखाया जाए तो ये सही होता है आपका representation किसका ये जो symbol correct होता है वो varactor diode का होता है तो third question आप हटा दो fourth ज्यादा proper diagram दे रखा है आपका तो correct answer होगा option B आपका varactor diode question number 5 the leakage current इन्हें PN junction is of the order तो leakage current जो होता है PN junction में किस order का होता है तो जो correct answer होगा वो होगा आपका micro ampere में होता है micro ampere या nano ampere range में होता है जो आपका leakage current है लेकिन इसमें कोई भी answer आपका match नहीं कर रहा है तो micro ampere या nano ampere range में होता है तो इसलिए मतलब आपको correct answer में बता दे रहा हूँ बाकी ये question discuss हो गया photo diode is always dash connected तो photo diode हम कैसे connect करते हैं तो photo diode हमेशे जब भी connect होता है आपका reverse bias में होता है तो correct answer इसमें क्या हो जाएगा आपका option number B यहां लिख दो reverse reverse bias में connect करते हैं आपका photo diode question number 7 which of the following can be used in alarm circuit तो alarm circuit में कौन से diode यूज होता है photo diode, zener diode, LED या nano तो photo diode हम लोग alarm circuit में भी यूज करते हैं correct option is option number A तो zener diode is primarily used as तो zener diode का primarily used हम कहां करते हैं amplifier, rectifier, voltage regulator या nano तो zener diode आपका voltage regulator के form में यूज करते हैं तो correct answer is option C the base of a transistor is dash doped मतलब base जो होता है उसकी doping कैसे करते हैं heavily, moderately, lightly and end तो moderately doped होता है अब देखो बहुत जगा आप ये पढ़ोगे कि lightly doped होता है बढ़ अगर आप standards book उठाओगे जो बड़े authors होते हैं तो moderately doped लिखते हैं base को ठीक है तो ये काफी ज़्यादा ये बात आप लोग ध्यान लखना which of the following is used in 7 segment display तो 7 segment display तो आप अगर अपना calculator देखोगे तो वो उसमें जैसे ऐसे करके कुछ display बने रहते हैं ये 7 होते हैं जिससे कोई भी digit आप display कर सकते हो इसी को हम लोग 7 segment display करते हैं तो जब भी 7 segment display का हम use करते हैं photo diode नहीं करते है, zena diode भी नहीं करते है, crystal diode भी नहीं करते हैं जो use करते हैं वो होती है कि LED, light emitting diode and SCR is sometimes called है SCR को क्या कहते हैं हम लोग triac, thyristor, diac ये UJT तो मतलब SCR को हम क्या कहा जाता है most of the times तो आपका thyristor कहा जाता है तो correct answer is option B question number 12 the arrow in a transistor तो जो arrow होता है किसी भी transistor में बहुत लोग जो fundamental पड़े होंगे ये सब मैं उसमें भी discuss किया हूँ तो ये आपका semiconductor physics एक additional आता है physics में जो कि अगर किसने fundamental of electrical and electronics engineering subject ठीक से किया है पहली दूसरी unit उसके लिए काफी आसान होने वाला है the arrow in a transistor ये क्या बताता है base emitter collector तो ये आपका emitter represent करता है तो correct answer क्या होगा option number A which of the following is a unipolar device कौन size में unipolar device है PN diode, Zener diode, FET या BJT तो सबको पता है BJT का तो full form ही होता है polar junction diode ये आपके PN junction diode, Zener diode भी unipolar नहीं होता है correct answer होगा option C field effect transistor question number 14 the transistor was inventor by तो देखो transistor किसने invent किया था तो 3 लोग थे है William Shockley, John Bardeen और W.H.Bretton तो W.H.Bretton, Bardeen या option C both तो correct answer होगा option number C which is both question number 15 the element that has the biggest size in transistor वो कौन सा होता है collector होता है base होता है emitter या all are in equal sizes तो देखो जो आपका element होता है पुछा है जिस सबसे biggest size किसका होता है तो जो सबसे ज़्यादा biggest size होता है आपका वो होता है आपका collector का तो correct answer होगा option number A तो collector होता है जिसका सबसे biggest size होता है advantage of LED is तो advantage of LED पूछा है option A है long life, option B है fast on off switching option C है low operating voltage या D all of the above तो correct answer होगा आपका option number D all of the above ये advantage पूछा है LED का तो all of the above और long life भी होती है fast on switching low operating voltage तो correct answer is option number D ठीक है नग? D option number 17 which of the following represent crystal diode तो ये कुछ symbols दे रखे हैं इसमें पूछा है crystal diode का कौन सा symbol है तो correct answer जो होगा आपका इसमें तो तुमने थोड़ा zoom कर दूँ which of the following represent crystal diode तो जो correct answer होगा वोगा आपका option number A FET current is controlled by radio state, zener diode, electric field, all of the above electric field से controlled होता है field effect transistor is controlled by electric field correct answer is option number C is a symbol of ये एक symbol बना के रखा है तो ये question ही एक्चली गलत है गलत symbol बनाया होगा है सबसे पहले तो इसको मैं हटा दे रहा हूँ ठीक है? question number 20 which of the following represents N channel J FET तो ये correct answer होगा option A ये जो A diagram है ये N channel J FET को represent करता है अब मैं कुछ आपको symbol बना के दिखा देता हूँ तो कि आपको confusion नहों हो आपके paper के लिए ठीक है? तो देखो देखो ये drain ये gate ये आपका source ठीक है? और यहाँ arrow अगर बना हो और वो भी अंदर के तरफ तो ये होता है आपका N channel J FET ठीक है? यहाँ आपका gate ये drain अच्छा ये arrow थोरा बहार निकल गया है उतना बहार होगा नहीं मैं इसको erase कर देता हूँ ठीक है? ये gate drain source ठीक है? और ये arrow बहार के तरफ तो ये हो गया आपका P channel J FET ठीक है? J FET कब ही पूछा था? तो J FET ही के बता रहा हूँ MOSFET में भी दो तरह के symbols बनते हैं enhancement type और आपका depletion type दोनों को अलग-अलग symbol से represent किया जाता है उसके अलग symbols होते हैं लेकिन J FET का क्योंकि सवाल में पूछा था तो मैं additional आपको दिखा दे रहा हूँ question number 21 varactor diode is used as for high speed switching as a voltage variable resistor as a variable capacitor या as a variable inductor correct answer option C as a variable capacitor the varactor diode is widely used in varactor diode का जातर use कहा होता है FM receiver, TV transmitter, receiver, communication system, all of the above तो all of the above are correct almost हर जगा ही varactor diode का में लोग यूज़ करते हैं which of the following consumes less power incandescent lamp, LCD, fluorescent tube या DLED correct answer option B LCD in zener diode the zener breakdown take place below 6 volt ठीक है 6 volt से के पहले होता है avalanche breakdown 6 volt के बाद होता है तो पूछा हुआ है the avalanche effect is valid above 6 volt होता है ठीक है avalanche effect जबकि zener effect below 6 volt transistor इजे, transistor कैसा device होता है current control, voltage control, base control या न न न दिया बबब तो transistor आपका current control device होता है correct answer is option A FET इजे, FET कैसा defines होता है FET आपका voltage control device होता है correct answer is option number B SCR इजे, SCR कैसा device होता है 4 layer and 4 terminal current control 4 layer and 3 terminal D9 correct answer and option C 4 layer and 3 terminal the majority charge carrier in N type semiconductor तो सबको पता है, अगर कोई भी semiconductor N type होगा तो majority charge carriers उसमें electrons होगे ठीक है correct answer is option A ध्यान लखिएगा इसको the energy band gap of silicon अब देखो energy band gap of silicon का होता है वो temperature dependent होता है ठीक है temperature dependent तो अब इसमें temperature mention नहीं किया हुआ है इसलिए मैं बता नहीं सकता dependent लेकिन अगर आप 0 Kelvin पर मान के चलो तो 0 Kelvin पर अगर 0 Kelvin temperature मानो तो जो energy band gap होना चाहिए यह वो 1.21 electron volt होता है और अगर 300 Kelvin पर पूछा जाता तो 1.12 electron volt होता तो इस चीज का ध्यान लखना energy band gap temperature dependent होता है अगर 0 Kelvin पर पूछा गया है तो 1.21 electron volt अगर आपका इस पर पूछा गया होता 300 Kelvin पर तो 1.12 electron volt तो यह भी आप ध्यान लखिएगा question number 31 इस semiconductor have dash temperature coefficient तो semiconductor का कैसा temperature coefficient होता है correct answer option भी negative temperature coefficient होता है rectifier is a device which transforms rectifier कैसा transform करता है आपका AC को DC में convert करता है ठीक है तो pure DC नहीं होता वो but फिर भी options के according correct answer क्या होगा option number A minority carriers are many times activated by minority carriers many times activated होते हैं heat से correct answer is option number B LEDs are not used as rectifier diodes because देखो अब इसमें कोई भी proper reason नहीं दिया हुआ है लेकिन actually बात यह है ना कि देखो LED का जो operation होता है वो अलग होता है और rectifier का काम अलग होता है LED light emit करती है जबकि rectifier का जो use करते हैं AC to DC conversion में करते हैं तो ये तो भाई बात हो गई कि आप मुझ से खाना क्यों खाते हो नाक से क्यों नहीं खाते हैं दोनों का परपस अलग अलग है LED से light emit होती है rectifier का परपस अलग है तो इसी वज़े से अब इसमें कोई proper reason नहीं लिखा हुआ है दोनों का परपस ही अलग है ठीक है इस जेफेट इसे तो जेफेट एक FET का टाइप होता है FET के दो मतलब एक ऐसा समझो FET एक family हुई इसमें जेफेट और मैसफेट दो members होते है कहने का मतलब है कि FET आपकी एक family है और जेफेट और आपका जो है MOSFET दो members होते है उसके तो जेब FET ही अगर unipolar device है तो जेफेट भी आपका unipolar device हो गया ठीक है सेगंड क्या है हाई input resistance device ये भी सही है और फिर क्या है voltage control device ये भी सही है तो इसका जो correct answer होगा वो होगा आपका option D all of the work question number 36 a bipolar junction transistor is so known because if there are two junction P and N type region two polarities of voltage electrons as well as holes moving तो bipolar junction transistor is so known because in it there are मतलब दो junction होते हैं इसमें तो correct answer होना चाहिए और अप्शन है 37 operationally a thyristor is somewhat similar to thyristor similar to होता है BJT क्योंकि उसको हम जब उसका operation पढ़ते हैं तो समझ सकते हैं as a 2 BJT तो इस वज़ए से correct answer होना चाहिए C at 0 Kelvin an intrinsic silicon crystal X approximately as a insulator कि 0 Kelvin पे intrinsic silicon behave करता है insulator के तरह FET है FET के पास जो है कौन कौन से terminals होते हैं तो तीन होते हैं drain, source and gate correct answer कौन से होगा option आपका B in PNP transistor the majority carriers are तो PNP transistor में majority carriers कौन से होते हैं material is P tab या holes are generated material is empty तो दोना टाइब कर रहे हैं तो electrons generate होते हैं and the material is N तो ये around 40-41 questions हम discuss कर लेते हैं तो 40-41 questions हमने discuss कर लिए इसके आपके semiconductor physics chapter के तो अगर आपको पसंद आया हमारा वीडियो तो जास सब्सक्राइब करें हमारी वीडियो को like करें और share भी करें अपने friends के साथ आप ये भी बता सकते हैं कि जो 40 आफ around 40 में ही बता देना जितना 40 में आप लोग ने कितने सही किये आप अपना score बता सकते हो इसमें और किसी question में doubt हो तो आप comment section में हमसे पूछ सकते हैं Thanks for watching our video